इससे आगे हमारी गाड़ी नहीं जा सकती। यहाँ पे देखिए सभी लोगों की गाड़ी यहाँ पे फंस चुकी है और सभी लोग यहाँ से फिर आप पैदल ही चलेंगे। हमारा नमस्कार दोस्तों, तो कैसी है मेरी पहाड़ी यूट्यूब फैमिली? I hope आप सभी अच्छे होंगे। सबसे पहले आपको प्यारी सी गुड मॉर्निंग। अभी सुबह के 7:30 बज रहे हैं, मैं उठ चुका हूँ सुबह। और सुबह मैंने आपको इससे पहले आपने मौसम देखा होगा सुबह का किस प्रकार का मौसम आज हुआ है। बादल आए हुए हैं हल्के फुल्के। तो मैं उठ चुका हूँ, भाई लोग तो आगे ही चले गए हैं कसैली मार्केट की तरफ। मैं ले जा रहा हूँ अभी दूध और हमने जाना है आज हल्द्वानी की तरफ। तो मस्त ब्लॉग होने वाला है, बढ़िया दिन होने वाला है और आपके साथ भी शेयर करूँगा हल्द्वानी की खूबसूरत झलकियाँ। तो शुरू करते हैं आज का अपना ब्लॉग और दिन स्टार्ट करते हैं। तो अभी मैं जा रहा हूँ कसैली मार्केट की तरफ को और ये मेरी दूध की बाल्टी है। देखिए मैंने दूध भी पहुँचाना है कसैली मार्केट की तरफ को। और ये हमारा पैदल रास्ता जो तकरीबन 15-20 मिनट का पैदल रास्ता है, मैंने आपको हमेशा बताया हुआ है। और व्यूज कुछ इस प्रकार आ रहे हैं अभी सुबह मॉर्निंग के टाइम में। देखिए धूप तो आई नहीं है, बादल छाए हुए हैं पूरे और मौसम थोड़ा ठंडा। तो दोस्तों फाइनली मैं पहुंच जाता हूँ, सामने है कसैली मार्केट। मैं वहाँ पर अपनी दूध की बाल्टी रखता हूँ, फिर हरीश भाई आ रहा है पीछे से, वो दूध लेके वहाँ पर तोल देगा डेयरी पे। और व्यू देखिए काफ़ी मस्त व्यू। धानाचुली में बारिश स्टार्ट हो चुकी है। लगता है कि आज या कल में बर्फ़बारी हो सकती है क्योंकि ठंडा सुबह से शुरू हो चुका है आज और मौसम का भी पूरा अनुमान है बर्फ़बारी होगी करके। तो चलिए मैं पहुंचता हूँ कसैली मार्केट। मैं कसैली मार्केट में पहुंच चुका हूं और बाल्टी मैंने दूध की यहाँ पे रख दी। अभी हरीश भाई आएगा, वो ले जाएगा इसको डेयरी पे। मैं नज़ारे दिखाता हूँ सुबह के टाइम में। ये देखिए हरीश भाई पहुंच चुका है, ये आप दूध की बाल्टी ले जाएगा। और मौसम सुबह से ही खतरनाक बन गया है और नीचे गाड़ी आ गई है, भाई लोग वहाँ पर वेट कर रहे हैं, मैं चल रहा हूँ वहाँ पे। फ्रेंड गाड़ी हमारी रेडी है, दीपक भाई चला रहा है गाड़ी, तो निकलते हैं आप।
दोस्तों अभी हम भीमताल लेक के पास से होते हुए जा रहे हैं। अभी भीमताल पे पहुंच चुके हैं। खूबसूरत लेक भीमताल की। और यहाँ भी दोस्तों मौसम कुछ इसी प्रकार बना हुआ है, लगातार बारिश हो रही है। सामने देखिए क्या मस्त व्यू, क्या मस्त पहाड़ देखने को मिल रहे हैं। बारिश लगातार है यहाँ भी। और सामने हल्द्वानी सिटी। दोस्तों अभी पहुँचे हम रानीबाग पुल पे। हल्द्वानी बस पहुँच जाते हैं, रानीबाग पुल को क्रॉस कर रहे हैं अभी। और नीचे देखिए खूबसूरत एक रिवर बह रही है, ये है गौला नदी। थोड़े बहुत हमने यहाँ पर कंस्ट्रक्शन के काम निपटाने हैं और गाड़ी को सर्विस कराना है। ये खूबसूरत नदी आपको कैसी लगी कमेंट में शेयर करिएगा।
तो दोस्तों ये रिवर है गोला नदी, जिससे हमारा सारा मटेरियल कंस्ट्रक्शन का जैसे रेता, बजरी और पत्थर वगैरह सारा इसी से आता है जब बारिशों के टाइम में गोला नदी आती है। इस बार तो काफ़ी ज़्यादा मात्रा में यहाँ पे देखिए मटेरियल इकट्ठा है और सामने मस्त जंगल देखने को मिल रहा है। हल्द्वानी में भी आज मौसम काफ़ी बदला हुआ सा नज़र आ रहा है। लगातार सुबह से बारिश हो रही है। हम घर से जैसे ही निकले लगातार हमें बारिश ही मिल रही है रास्ते में। तो हम भी पहुंच जाते हैं सर्विस सेंटर, सर्विस कराते हैं और निपटाएंगे और काम।
फाइनली दोस्तों हम पहुंच चुके हैं सर्विस सेंटर मारुति सुजुकी के, और गाड़ी हमने अंदर दे दी और अपना सारा सामान यहाँ पर गार्ड रूम में जो भी हमारा गाड़ी पे सामान था वो रखवा दिया है। ये है हल्द्वानी का सुजुकी शोरूम। और घर से भी फ़ोन आया था, घर में होने लगी है मुक्तेश्वर में बर्फ़बारी, और यहाँ तो बारिश ही हो रही है। आप देखिए लगातार बारिश यहाँ भी जारी है। तो गाड़ी हमने दे दी आगे शोरूम पे, अब उसकी होगी सर्विस। तो हम घूमते हैं थोड़ा बाहर इधर उधर। तो दोस्तों जब तक गाड़ी की सर्विस होती है हम लोग थोड़ा बाहर घूम रहे हैं अभी। और यहाँ भी बारिश लगातार जारी है, हल्द्वानी भी और मुक्तेश्वर में हो रही है बल अभी बर्फ़बारी। चलेंगे शाम को और तभी हाँ आपको नज़ारे दिखा पाऊँगा कि मुक्तेश्वर में किस प्रकार का मौसम बना हुआ है। हल्द्वानी में तो जो मौसम बना हुआ है आप लोगों को मैंने शेयर कर ही दिया है। यहाँ पर भी लगातार बारिश ही हो रही है और हमारे पीछे है शोरूम जहाँ पर हमारी गाड़ी की सर्विस हो रही है। तो देखते हैं यहाँ पर कितना समय और लग पाता है हमारा। तो दोस्तों हल्द्वानी में भी काफ़ी ख़तरनाक तेज़ बारिश चल गई है। आप देखिए मेरी जैकेट पूरी भीग गई है। हम लोग यहाँ पे पास में जा रहे हैं चाय पीने के लिए, और मैंने घर से भी फुटेज मंगा दी है। घर में मुक्तेश्वर में काफ़ी तेज़ बर्फ़बारी हो रही है तो उसकी मैंने फुटेज मंगा ली है। हम जाते हैं यहाँ पर चाय पीने, तो उसके बाद आपको शेयर करता हूँ घर की तस्वीरें। दोस्तों फाइनली गाड़ी की सर्विस हो चुकी है और बाकी थोड़ा बहुत और काम था इस पर डेंट पेंट का, लेकिन वो अभी हो नहीं पाएगा। तो दोस्तों फिलहाल हल्द्वानी में बारिश बंद हो चुकी है। हमें शोरूम के बाहर खड़े अभी, गाड़ी गई हुई है हमारी वॉशिंग के लिए, सर्विस तो उसकी हो गई है, बस वॉशिंग के लिए खड़ी है। और ये है एरिना शोरूम हल्द्वानी का। तो बारिश अभी बंद हो चुकी है, लेकिन हमारे मुक्तेश्वर में काफ़ी बढ़िया आज बर्फ़बारी हो रही है और मैं भी मिस कर रहा हूँ। आप लोगों के लिए भी आप लोगों को भी दिखाना था कि बर्फ़ कैसी गिर रही है, यहाँ पर कितनी बर्फ़ गिरी है, लेकिन घर जाके मैं आपको दिखाऊंगा काफ़ी बढ़िया बर्फ़ गिर रही है। तो फाइनली दोस्तों हमारी गाड़ी की सर्विस हो चुकी है, तो हम निकलेंगे यहाँ से अब मार्केट की तरफ को। गाड़ी वॉश भी होगी, सर्विस भी होगी, काफ़ी बढ़िया अभी लग रहा है। तो चलते हैं मार्केट की तरफ को। दीपक भाई कर रहा है ड्राइव और हमारे यहाँ गिर रही है मस्त बर्फ़, जिसकी मैंने वीडियो आपको शेयर की थी। कैसी लगी आपको हमें कमेंट में बताइएगा। तो चलते हैं मार्केट की तरफ।
दोस्तों फाइनली हम शोरूम से निकल के हम आ चुके हैं हल्द्वानी रामलीला ग्राउंड पे। ये रामलीला ग्राउंड है और यहाँ पे हमने कार पार्क कर दी है। ये है हमारे सामने में कार। और अभी हमको जाना है बाजार मार्केट में, बच्चों के लिए साइकिल लेनी है, तो चलते हैं मार्केट की तरफ। सभी गाड़ियाँ यहाँ पर पार्क की हुई हैं। यह है रामलीला ग्राउंड, तो चलते हैं मार्केट की तरफ।
फाइनली दोस्तों हमने साइकिल की दुकान ढूंढ ली और भाई लोग अंदर साइकिल चेक कर रहे हैं। अभी जो साइकिल सेलेक्ट करते हैं उसके बाद मैं आपको दिखाता हूँ।
दोस्तों हमने साइकिल ले ली जो बच्चों के लिए लेनी थी। ये रही सामने, आप देख सकते हैं। उस पर अभी हवा हवा चेक करना है, तो अभी लुक दिखाता हूँ आपको साइकिल की। साइकिल हमने ले ली, हम फिर से निकल रहे हैं। तो दोस्तों फाइनली फिर से पहुंच चुके हैं रामलीला ग्राउंड पे, जहां हमारी गाड़ी पार्क है। और ये साइकिल रख देते हैं गाड़ी पे, फिर और भी काम निपटाने हैं, फिर चलेंगे घर की तरफ को। तो दोस्तों मेन मार्केट से निकल चुके हैं हम, काठगोदाम के पास में पहुंच चुके हैं। काठगोदाम मात्र यहाँ से 2 किलोमीटर है और पास में यहाँ पर होटल है चस्का रेस्टोरेंट, तो यहाँ पर हमारा लंच होने वाला है। और लगातार बारिश जारी है देखिए, तो लंच करते हैं फिर चलेंगे अपने घर की तरफ को।
तो दोस्तों हम जा रहे हैं अभी पदमपुरी से ऊपर और यहीं से देखिए बर्फ़ की शुरुआत हो चुकी है। अभी ऊपर जाते जाते हमारे उधर को लगभग कितनी बर्फ़ गिरी होगी वो तो वहीं जाके पता चलेगा। काफ़ी बढ़िया देखने को मिल रहा है अभी। ये देखिए क्या नज़ारे देखने को मिल रहे हैं। हर जगह यहाँ पे लगभग snowfall हुआ है। लगभग पदमपुरी में आपको बर्फ़ मिल गई तो लगा लीजिए। तो दोस्तों अभी पहुँच चुके हैं हम भालूगाड़ वाटरफॉल रोड पे। कॉटेज आनंदा करके एक है, उसके पास से होते हुए जा रहे हैं। और देखिए भालूगाड़ वाटरफॉल रोड पे कितनी बर्फ़बारी हुई है। काफ़ी अच्छे नज़ारे देखने को मिल रहे हैं। अभी बस पहुंच जाते हैं तो उसके बाद मैं आपको खूबसूरत नज़ारे दिखाऊंगा।
हम लोग उतर चुके हैं गाड़ी से नीचे और देखिए कितनी बर्फ़ यहाँ पे गिरी हुई है। गाड़ियाँ फंस गई हैं आगे, देखिए गाड़ियाँ फंस चुकी हैं। ये है भालूगाड़ वाटरफॉल रोड और इस रोड पे देखिए क्या हाल हो रखा है अभी। हर जगह मुक्तेश्वर में बर्फ़ गिरी हुई है, हर जगह। जो कह रहा था कि यहाँ पे बर्फ़ नहीं गिरी है, हर जगह आप देख सकते हैं बर्फ़ ही बर्फ़ आपको नज़र आएगी। तो गाड़ियाँ हमारी फंस चुकी हैं रोडों पे, देखिए बर्फ़ कितनी है।
तो गाड़ियाँ फंस चुकी हैं यहाँ पर, गाड़ियों को धक्का देके निकाला जा रहा है अभी। तो इस प्रकार की हालत होती है पहाड़ों में जब बर्फ़बारी होती है। तो आप लोग तो समझ नहीं पा रहे कि यहाँ पर बर्फ़ गिरेगी। बहुत से क्लाइंट ये कह रहे थे कि कहाँ गिरी हुई है बर्फ़, तो अब देखिए नज़ारा, सारी गाड़ियाँ फंस चुकी हैं यहाँ पे। कसिया लेक तो पहुँचे ही नहीं है, कसिया लेक पहुँच के देखते हैं कितना वहाँ पर बर्फ़बारी भी है। <laughs> मैं भी स्लिप हो गया था यहाँ पे। तो दोस्तों देखते हैं आगे हमारी गाड़ी फंसी हुई है, तो निकलते हैं यहाँ से, देखते हैं अभी गाड़ियाँ निकल पाती हैं नहीं निकल पाती हैं। माहौल कुछ अलग ही हो चुका है। ये वाली गाड़ी फंस चुकी है सबसे पहले, अगर ये गाड़ी निकलती है तो फिर सारी गाड़ियाँ निकलेंगी यहाँ से। भालूघाट वाटरफॉल रोड में भी, और चारों तरफ देखिए बर्फ़ का नज़ारा ही कुछ अलग देखने को मिल रहा है। दोस्तों हम ये वाली गाड़ी अभी निकालने के सोच रहे हैं यहाँ पे, लेकिन निकल नहीं पा रही, थोड़ा आगे जाके फिर स्लिप हो रही है। एक पोलो यहाँ पर फंसी हुई है, देखिए गाड़ी के लिए रास्ता बिल्कुल भी नहीं है और गाड़ियाँ फंस रही हैं, स्लिप कर रही हैं गाड़ियाँ पूरी। एंड इससे आगे हमारी गाड़ी नहीं जा सकती। यहाँ पे देखिए सभी लोगों की गाड़ी यहाँ पे फंस चुकी है और सभी लोग यहाँ से फिर आप पैदल ही चलेंगे। हमारा घर तो नज़दीकी है, हम तुरंत घर पहुँच जाएंगे। गाड़ी हमने पूरी यहाँ पर पैक कर ली, जा नहीं सकती है क्योंकि बर्फ़ बहुत है रोड पे। सभी गाड़ियाँ यहाँ पर फंसी हुई हैं, सब गाड़ियाँ फंस गई हैं। तो निकलते हैं हम भी अपने घर को। काफ़ी ज़्यादा भारी मात्रा में बर्फ़बारी हुई है, गाड़ियाँ एक भी नहीं जा सकती हैं। तो हम सभी लोग यहाँ से गाड़ी खड़ी करके पैदल यहाँ पर जा रहे हैं और मेरे पीछे भी देखिए सभी की गाड़ियाँ रुकी हुई हैं और सभी पैदल आ रहे हैं। सभी जगह गाड़ियाँ फंसी हुई हैं, पीछे से भी एक गाड़ी आ रही है, इसके ऊपर भी सभी लोग गाड़ी अपनी यहाँ नीचे छोड़ के पैदल जा रहे हैं। और हमने सभी के हाल बेहाल कर दिए हैं यहाँ। पार उसके देखे यार, एक ट्रक यहाँ पर फंस गया है दोस्तों। ये देखिए आगे दीपक भाई चला हुआ है मस्त साइकिल लेके। और जो ये सामने नज़ारे देखने को मिल रहे हैं ये सारा कसिया लेक के आसपास का एरिया है। और देखिए क्या बर्फ़बारी हुई है। इस प्रकार बर्फ़बारी होती है पहाड़ों में। काफ़ी देर के बाद, काफ़ी समय के बाद बर्फ़बारी हुई, लेकिन हुई, मज़ा आ गया। रोडों में देखिए, अभी पेड़ों पे देखिए, रौनक ही अलग है। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया दोस्तों, मज़ा आ गया। आप लोगों को कैसा लगा हमें कमेंट में शेयर करिएगा। फाइनली दोस्तों मैं पहुंच गया हूं घर पे। मेरे साथ हमारे गांव के प्रधान जी और साथ में मेरे फ्रेंड लोग हरीश भाई, गुड्डू भाई, सभी यहाँ पे बर्फ़ का मज़ा ले रहे हैं। मस्त बर्फबारी हो रही है देखिए। और यह है भालूघाट वाटरफॉल रोड, पूरा पैक हो चुका है, मस्त माहौल बना हुआ है देखिए। काफ़ी दिनों बाद, काफ़ी इंतजार के बाद बर्फबारी हुई है, सभी लोग भरपूर मजा ले रहे हैं। गुड्डू भाई कैसा लग रहा है? मजा आ गया। और दोस्त लोग भी आ रहे हैं यहाँ पे देखिए, काफ़ी ज़्यादा मात्रा में सभी लोग अपना यहाँ पे एंजॉय कर रहे हैं देखिए। और दोस्त लोग भी आ चुके हैं यहाँ पे। हेलो भाई लोगों,
हेलो हेलो दोस्तों, हमारे भाई की वीडियो आपको पसंद आए तो शेयर करना, लाइक करना, सब्सक्राइब करना।
बर्फ कैसी लग रही है भाई? बर्फ
बर्फ में बहुत मजा है।
<laughs> चलिए मिलते हैं फिर भाई, bye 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 bye. तो ये था हमारा एंजॉयमेंट दोस्तों, काफ़ी मस्त माहौल देखिए। फाइनली दोस्तों हम पहुंच गए अपने गांव में, अपने घर पे। ऊपर है हमारा मेन रास्ता और देखिए नज़ारा, पूरे पहाड़ों में आपकी सफ़ेद एक चादर से बिछ चुकी है बर्फ़ की। क्या नज़ारा देखने को मिल रहा है। सामने है हमारी कसैली मार्केट और यहाँ पर देखिए हम ताज़ा हम जा रहे हैं और कोई अभी गया नहीं है। देखिए करीब आधे फीट से ज़्यादा बर्फ़ गिरी हुई है यहाँ पर। ये देखिए मज़ा आ गया आज। नज़ारे देखिए दोस्तों, अभी शाम के समय में हम पहुँच चुके हैं घर पे और गाड़ी हमारी वहीं फंस गई, पैदल आए और पहुँच चुके हैं। क्या नज़ारे देखने को मिल गए, वाह। फाइनली हम लोग पहुँचने वाले हैं घर पे और सामने वहाँ पे है हमारा घर। और ऊपर देखिए जंगलों पे, पेड़ों पे जो बर्फ़ अटकी हुई है अभी, क्या नज़ारा देखने को मिल रहा है। सभी जगह आपको सफ़ेद चादर दिखेगी आड़ों के पेड़ों में। देखिए मज़ा आ गया दोस्तों आज जो व्यू देखने को मिल गया। सुबह तो हम हल्द्वानी निकल गए थे, जब वापस आए तो नज़ारा कुछ अलग ही देखने को मिल रहा है। देखिए पूरा एरिया, ऐसी कोई भी जगह नहीं रही जहाँ बर्फ़ नहीं गिरी हुई हो। तो दोस्तों जिस चीज़ के लिए हमारा मुक्तेश्वर एरिया जाना जाता था, आज वो फिर से साबित हो गया। देखिए इसीलिए हमारा मुक्तेश्वर एरिया इतना फेमस है। इस मात्रा में, इतनी मात्रा में यहाँ पर बर्फ़बारी होती है। फरवरी में पड़ी, हमें दिसंबर से वेट था, जनवरी का महीना पूरा वैसे ही चले गया, लेकिन फरवरी लगते ही बर्फ़बारी होगी। तो यही माहौल बना रहता है मुक्तेश्वर में और इसी के लिए मुक्तेश्वर महादेव को जाना जाता है। तो आप लोगों को कैसा लगा आज हमें कमेंट में शेयर करिएगा। तो फाइनली दोस्तों दीपक भाई और मैं पहुंच चुके हैं, सभी भाई लोग पहुंच चुके हैं घर पे। और देखिए काफ़ी बढ़िया नज़ारा, सभी जगह मेरे पीछे घरों पे आपको सभी जगह चारों तरफ बर्फ़ ही बर्फ़ देखने को मिलेंगे। दीपक भाई लगा हुआ है मस्ती में ऊपर। और देखिए ऊपर मेरे मस्त एक पहाड़ी दिख रही होगी आपको पीछे, वहाँ देखिए काफ़ी शानदार बर्फ़ देखने को मिल रही है। तो मैं आपको नज़ारे दिखाता हूँ घर से क्या व्यू देखने को मिल रहा है अभी।
तो दोस्तों ये देखिए व्यू आ रहा है अभी मेरे घर से, काफ़ी बढ़िया बर्फ़ गिरी हुई है। सामने पेड़ देखिए और देखिए खेतों पे मस्त व्यू, और देखिए ऊपर काफ़ी शानदार व्यू देखने को मिल रहा है। जंगलों के बीच में देखिए काफ़ी शानदार व्यू, मज़ा आ गया। जिसका इंतज़ार था वही हुआ दोस्तों, काफ़ी बढ़िया। तो मैं आ चुका हूँ छत पे और देखिए नज़ारे देखिए दोस्तों। और हमारे घर के छत के ऊपर भी काफ़ी मस्त बर्फ़ अटकी हुई है। तो ये नज़ारे, ये माहौल आज मुक्तेश्वर में बन गया। तो दोस्तों कैसे लगे नज़ारे हमारे घर से और मुक्तेश्वर में बर्फ़बारी का व्यू आप लोगों को कैसा लगा हमें कमेंट में बताइएगा। और हमारा दिन भर का ब्लॉग आप लोगों को कैसा लगा वो भी हमारे साथ कमेंट में शेयर करिएगा। तो मिलते हैं अपने अगले ब्लॉग में। अगर कल अच्छी धूप रही और अगर और बर्फ़ गिरी तो ब्लॉग तो शूट करना ही है, और बढ़िया धूप रही तो और भी कहीं दूर दूर जाएंगे और आपको शानदार नज़ारे कल दिखाएंगे। मज़ा आ गया आज व्यू देख के। तो मिलते हैं अपने अगले ब्लॉग में, तब तक के लिए जय हिंद।